आज की वीडियो में दोस्तों हम आपको airdopes 100 के सारे touch controls एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो अगर आप भी कंफ्यूज हैं कि कितनी बार टैप करने से वीडियो नेक्स्ट होता है या प्ले या पॉज होता है या कैसे आप Google असिस्टेंट का यूज़ कर सकते हैं, तो आपको वीडियो पूरा हेल्प करेगा। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहे। तो बॉक्स को साइड रखते हैं और आपको दिखाता हूँ कि कैसे सारे कंट्रोल्स वर्क करते हैं। अगर आपको वीडियो को प्ले या पॉज करना है तो आप लेफ्ट या राइट में से किसी भी ईयरबड में सिंगल टैप करेंगे तो आपका वीडियो प्ले या पॉज हो जाएगा। वैसे अगर आप फिर से करके दिखाऊं तो आप इस तरीके से अगर सिंगल टैप करेंगे तो आपका वीडियो प्ले या पॉज हो जाएगा। अगर आपको वीडियो जो है या गाना जो है अगर नेक्स्ट पे जाना है तो आपको राइट वाले पे डबल टैप करना होता है तो वो नेक्स्ट वाले पे चला जाएगा। वैसे अगर आपको प्रीवियस वाले वीडियो पे या सॉन्ग पे जाना है तो आपको लेफ्ट वाले पे डबल टैप करना होता है, तो डबल टैप करेंगे तो आपको वो प्रीवियस में चला जाएगा। बात करें वॉल्यूम कंट्रोल की तो इसमें आपको वॉल्यूम कंट्रोल नहीं मिलता है, मतलब अगर आपको वॉल्यूम को कम या ज़्यादा करना है तो वो आपको अपने स्मार्टफोन के थ्रू ही करना पड़ेगा। earbuds में ज़्यादा कंट्रोल नहीं मिलता है, जो कि इसका एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक लगा। वॉइस असिस्टेंट वाले फीचर में जाना है तो आपको करना क्या होगा, आपको अपने लेफ्ट वाले ईयरबड को तीन सेकंड तक लॉन्ग प्रेस करके रखना होता है तो वॉइस असिस्टेंट वाले फीचर में चला जाता है। एक, दो, तीन, तो आप देखेंगे थोड़ा रिस्पॉन्स थोड़ा स्लो है बट वो इस तरीके से वो चला जाता है। तो बीस्ट मोड पे जाने के लिए आपको राइट साइड वाले ईयरबड को तीन सेकंड के लिए प्रेस करके रखना होता है। तो आप तीन सेकंड के लिए जब प्रेस करके रखेंगे लॉन्ग तो वो बीस्ट मोड में जाएगा। और अगर आपको बीस्ट मोड से बाहर निकलना है तो आप अगेन फिर से तीन सेकंड तक लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे तो आपको वो बीस्ट मोड से बाहर ले आएगा, नॉर्मल मोड में ले आएगा। तो सिंगल टैप से आपका सॉन्ग प्ले या पॉज होता है या वीडियो प्ले या पॉज होता है। डबल टैप से प्रीवियस या नेक्स्ट पे जाता है। ट्रिपल टैप अगर आप करेंगे तो ऐसा कुछ नहीं होता है। तीन सेकंड तक लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे लेफ्ट वाले ईयरबड को तो आपका वो वॉइस असिस्टेंट वाले फीचर में जाता है और राइट साइड वाले को करेंगे तो आपका वो बीस्ट मोड में जाता है। और अगर आप बात करें इसके पिक एंड कॉल ड्रॉप को करने वाले कंट्रोल्स की, तो अगर आपको कोई कॉल आ रहा है और आपको कॉल पिक करना है तो आप लेफ्ट या राइट में से सिंगल टैप करेंगे तो आपका कॉल पिक हो जाएगा। वैसे अगर आपको कॉल को डिस्कनेक्ट करना है या रिजेक्ट करना है तो आप लेफ्ट या राइट में से किसी भी ईयरबड में डबल टैप करेंगे तो आपका कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो ये थे आपके कॉलिंग के कंट्रोल्स और आपको मैंने म्यूजिक कंट्रोल्स भी एक्सप्लेन कर दिए हैं। अगर आपके मन में दोस्तों अभी भी कोई डाउट है कंट्रोल से रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर क्वेश्चन कर सकते हैं, हम उसका जरूर रिप्लाई करेंगे। और आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।